ओम शांति। आज 16 सितंबर 2021 है। हमारा सहज राजयोग है, क्योंकि योग माना याद। जिस तरह किसी भी व्यक्ति को हम स्नेह से याद करते हैं तो उसे सहज लगता है, उसी प्रकार से हम बाबा को अपने दिल के स्नेह से याद करें, यही योग है। तो आज सारा दिन हम ये चेक करें, बाबा को मैंने दिल के स्नेह से कितना समय याद किया। तो यही सहज राजयोग का अभ्यास हम सारा दिन करते रहे। सुनते हैं आज का Slogan, मनसा द्वारा शक्तियों का और कर्म द्वारा गुणों का दान देना ही महादान है। इंसान के पास यदि कोई शक्तिशाली चीज़ है तो वो है उसका मन। मन की शक्ति सबसे शक्तिशाली चीज़ है। यदि इंसान अपने मन की शक्ति को पहचान ले तो उनके लिए कोई भी कार्य असंभव हो नहीं सकता। और मन की उस शक्ति का नाम है संकल्प। शुद्ध संकल्पों में अनेक शक्तियाँ समाई हुई हैं और शुद्ध संकल्पों की शक्ति का गायन कई लोगों ने की भी हुई है, प्रैक्टिकली अनुभव भी किया हुआ है। शुद्ध संकल्प अर्थात शुभ भावना, शुभ कामना, श्रेष्ठ भावना और कल्याण की भावना से संपन्न मन। तो ये शुभ भावना, शुभ कामना कोई भी व्यक्ति के प्रति विपरीत ही क्यों ना हो परिस्थिति, विपरीत ही वो व्यक्ति हमारे लिए क्यों ना हो, लेकिन उनके प्रति भी शुभ भावना, शुभ कामना, कल्याण की भावना, रहम की भावना हमारे मन में समाई हुई हो तो उसको कहेंगे शुभ संकल्पों की शक्ति, मन की शक्ति। तो ये मन की शक्ति इतनी शक्तिशाली है जो दूर बैठी हुई शक्तिहीन आत्माओं को भी पल में शक्तिशाली बना दे, क्योंकि एकाग्र मन से निकले हुए शक्तिशाली जो संकल्पों की गति है वो बहुत तीव्र होती है और साथ-साथ उनका प्रभाव इतना गहरा पड़ता है जो हताश, निराश, परेशान आत्माओं को पल में सुख और शांति का अनुभव करा देता है। तो यही मनसा द्वारा शक्ति का दान कहलाता है।
तो कर्म द्वारा गुणों का दान किसको कहा जाएगा? जब हम अपने कर्मों में कर्म करते समय स्वधर्म की स्मृति रहे तो उस कर्म में सर्व गुणों की शक्ति भी समाई हुई रहती है, क्योंकि स्वधर्म अर्थात पवित्रता, सुख और शांति, जब ये स्वधर्म कर आ, हमारे मन में समाई हुई रहती है तो कर्म करते हुए भी सर्व गुणों की जो आकर्षण है वो आ जाती है, और सर्व गुणों के कारण से जो सर्व गुणों की महक है वो चारों ओर फैलती है, जिस तरह महकता हुआ गुलदस्ता, और वातावरण को भी शुद्ध करता है और लोगों को भी सुखदायी अनुभव कराते हैं। तो अपने कर्मों के जो दिव्यता है उन गुणों के द्वारा झलकती है और उन्हों के कर्मों को भी प्रेरणा देते हैं श्रेष्ठ कर्म बनाने के लिए। यही है कर्मों द्वारा गुणों का दान। तो ऐसे दान करने वाले संकल्पों की शक्ति से और कर्मों से उसको ही महादानी कहा जाता है। ओम शांति।